नमस्कार दोस्तों, चंदर गरहन की इस वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सबी को हम बता दें कि 5 जून 2020 को चंदर गरहन पढ़ने वाला है और उस चंदर गरहन की संपरुन जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। चंदर करहन का समय क्या होगा, चंदर करहन का सूतक समय क्या रहने वाला है और चंदर करहन क्या भारत में दिखाई देगा या नहीं देगा और प्रेगनेंट लेडिज पर इसका क्या परभाव पढ़ने वाला है और इसके साथ-साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि चंदर कर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे दिए गए रेड बटन से आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और नोटिविकेशन की गंटी जरूर चालू कर लें ताकि जब भी नई और लेटेस्ट वीडियो आए तो हम आपके मदद सबसे पहले कर सकें तो चंदर गरहन आने वाला है पांच जून दो हजार बीश को इसके पशाथ एकिस जून दो हजार बीश को भी सुरिय गरहन पढ़ने वाला है और दोस्तों इसके पशाथ पांच जुलाई दो हजार बीश को चंदर गरहन फिर से पढ़ने वाला है तीस नवंबर दो हजार बी 20 के दिनांग को और हम आज खास तोर पर बात करने वाले हैं 5 जून 2020 के चंदर गरहन की तो 5 जून चंदर गरहन का समय हम आपको बता देते हैं 5 जून 2020 को जो चंदर गरहन पढ़ने वाला है उसका आरंब होने का समय होने वाला है 11 बजकर 15 मिनट पर और ये चलने वाला है अगले दिन की सुबए 6 जून 2020 की सुबए तक 2 बजकर 36 मिनट तक ये चंदर गरहन चलने वाला है दोस्तों आप समय दोबारा से जान लीजी अच्छी परकार से ये चंदर गरहन शुरू होने वाला है 5 जून 2020 की दिनांग को रात को 11 बजकर 15 मिनट पर और ये चंदर गरहन शमाप्त होने वाला है 6 जून 2020 की दिनांग को सुबए के 2 बजकर 36 मिनट तक ये भारत का समय रहने वाला है चंदर गरहन का अगर आप अपने सहर का सही परकार से सटीक समय जाना चाते हैं तो प्लीज आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपने सहर का नाम अभी लिख दीजिए ताकि हम आपके सहर का बिलकुल सही समय आपको बता सकें क्योंकि बारत एक बहुती बड़ा देश है तो सभी सहरों का समय एक नहीं है तो थोड़ा थोड़ा अलग समय है तो प्लीज आप नीचे कमेंट में अपने सहर का नाम आवश्य ही लिखे और दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं चंदर गरहन 5 जून 2020 का सूतक समय क्या रहन वाला है दोस्तों वैसे तो सूतक समय 12 घून पहले ही लग जाता है लेकिन इस चंदर गरहन का सूतक समय हम आपको बता देते हैं 9 घंटे पहले सुरू होगा 9 गंटे पहले इस समय के अनुजार समय रहने वाला है 2 बज़ कर 15 मिनट दो पहर के तो इस समय के पसाद सभी परकार के पुजा पाट और सुब कारिय वर्जित हो जाते हैं सूतक समय में और सभी का डाउट होता है कि क्या हम सूतक समय में खाना खा सकते हैं लेट सकते हैं बैठ सकते हैं सो सकते हैं या किसी भी परकार का कारिय कर सकते हैं तो हम आपको बता दें कि आप सूतक समय में किसी भी परकार का कोई भी कारिय कर सकते हैं लेकिन आपको गरहन के दोरान कोई भी कारिय नहीं करना चाहिए तो pregnant ladies बिल्कुल विजेश तोर पर इन कारियों का ध्यान दे ताकि आप की शहत पर किसी भी परकार का कोई भी नुक्षान नहीं हो और आप हर परकार के नुक्षान से बचे रहें जो चंदर गरहन के दोरान होते हैं तो दोस्तों हमने आपको ये सबी परकार के कारिये बताए हैं कि चंदर गरहन के दोरान आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए अगर फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट में बे जी जख लिख सकते हैं हम आपको आपके कमेंट का जो आप दोरान लाइव भी बने रहने वाले हैं तो आप हमारे चैनल के साथ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर चालू कर ले ताकि हम चंदर करहन से पहले चंदर करहन के दोरान और आने वाले 21 जून 2020 के सुरिय करहन के दोरान भी हम आपकी मदद करते रहें तो प्लीज सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है तो आप प्लीज सब्सक्राइब जरूर रखें तो इस वीडियो पर आने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू सो मच पर वोच्छिंग और है नाइस डे और टेक केर जै माता दी